Hello friends, welcome to back my channel. Friends, आज Teddy बहुत मज़े में था और मेरा भी मूड बहुत अच्छा था, तो मैंने सोचा कि आज Teddy के साथ क्यों ना masti की जाए। फर्स्ट टाइम Teddy के साथ आज मैं डांस कर रही थी और उसको बहुत अच्छा लग रहा था और सोच रहा था कि आज मम्मी को क्या हो गया है, मम्मी इस तरह से पागलपंती क्यों दिखा रही हैं। <laughs> लेकिन फ्रेंड्स, कभी कभी इस तरह से करने में बड़ा मज़ा आता है। इन लोगों के साथ ऐसे खेलने में देखो बहुत अच्छा लगता है, उसको भी बहुत मज़ा आया था। तो आप देख सकते हैं किस तरह से मैं इसके साथ ड्रामा कर रही हूँ। <laughs> फ्रेंड्स, इसको इस तरह से घुमाने में बहुत मज़ा आया था, उसको भी बहुत अच्छा लग रहा था। आज तो इसका मूड इतना अच्छा था कि मतलब दक्ष से देखो कैसे हाई फाई करा जा रहा था करा जा रहा था। दक्ष स्कूल से आया था और वो इस तरह से बैठ के उसके वो अपने ऊपर ले लिया और वो हाई फाई किया जा रहा था। फिर दक्ष जानते ही उसके साथ masti करता है, थोड़ा सा नोक झोंक करता है। उसका खाना एक डिस्पोजल डिब्बे में लेकर रख दिया बेड के ऊपर और वो Teddy देख रहा था कि दक्ष कब जाए तो वो खाना वो अपना लेकर खाए। और ये डिस्पोजल डिब्बा को भैया उसने ऐसे खिलौना अपना बना लिया था कि उसको ले लेकर चबा चबा कर उसकी तो हालत ही खराब कर दी थी। मैंने कहा चलो ठीक है, खेल रहा है तो खेलने दे। लेकिन फिर क्या हुआ कि दक्ष ने कहा मम्मा आज आपने डांस किया तो आज मैं भी Teddy को अच्छे से डांस कराऊंगा। और ये देख लो फ्रेंड्स, कितना क्यूट, कितना चिन्नू मुन्नू सा लगता है ये, और मेरा मेरा प्याला और राजा सा बेटा। फिर क्या होता है, विमला aunty आती, उनको तो देख कर आज उसने सारी अपनी डिटेल शेयर की कि मैं मम्मी के साथ डांस कर रहा था, ऐसे ऐसे घूम रहा था, दक्ष ने भी मुझे डांस कराया, उनको मतलब हर चीज़ बता रहा था अपनी मतलब लैंग्वेज में, हू हू करके उनके ऊपर चढ़ गया और फिर कह रहा आप पहले बैठो फिर मुझसे बात करो। तो aunty कह रही थी कि अरे मुझे काम करना है Teddy, तुम्हारे साथ अगर खेलूंगी बैठूंगी तो मेरा आगे घर का काम कौन करेगा। तो फिर Teddy क्या होता है ना कि वो समझ जाता है कि हाँ aunty जो भी बोलती ना तो उसको मतलब थोड़ा थोड़ा तो फॉलो जरूर करता है। वो क्या करेगा, जब तक aunty बर्तन साफ करती हैं तब तक ये उनके पास बैठा रहेगा। और फिर देखो क्या होता है कि अलमारी में पता नहीं क्या नीचे अलमारी के घुस गया और वहां जाकर पता नहीं क्या निकाल रहा था। और फिर मैंने आवाज लगाई तो ऐसे भोले बन के देखने लगे। शाम हुई तो इनके पापा आ गए और अपने पापा को देखकर तो आप जानते ही हैं, सारे बच्चे चाहे जानवर के हो चाहे इंसान के हो, वो लाल दुलार अपना पापा से जो शेयर करते हैं शायद कोई बाहर का इस तरह से नहीं कर सकता एक दूसरे के साथ। ये तो अपने पापा का लाल दुलारा है। जैसे ही सात आठ बजते हैं ना तो ये ना दरवाजे के पास बैठ जाता है और उनका वेट करता है कि पापा आने वाले हैं। बस पापा से लाल दुलार हो जाता है, इनके पापा फ्रेश होने जाते हैं और मैं बनाई होती हूँ गर्मा गर्म बढ़िया सी कढ़ी और चावल। तो यहाँ पे गरम गरम खाना तैयार था। इनके पापा ने कहा भूख लगी है, तो मैंने कहा हाँ हाँ मैं ला रही हूँ, पहले कढ़ी के लिए छौंक तो तैयार कर लूँ। क्या होता है फ्रेंड्स कि पहले हम लोग देसी घी डालते हैं, फिर देसी घी गर्म होने के बाद जीरा डालते हैं और फिर उसके बाद हींग डालते हैं। तो जब ये चीज़ थोड़ी सी ठंडी हो जाती है तो लाल मिर्च डालती हूँ पिसी वाली, थोड़ी सी तीखी होती है भाई, देखो छौंक में तो थोड़ा सा तीखापन अच्छा लगता है। तो हम लोग फिर कढ़ी में लास्ट में इस तरह से छौंक डालते हैं, जो कि बहुत अच्छा फ्लेवर हो जाता है कढ़ी का और बहुत ही कढ़ी में और मतलब दुगना टेस्ट आ जाता है। तो इस तरह से हमने छौंक डाल के कढ़ी और चावल और रोटी डिनर में सर्व किया। और यहाँ महाराज जी आके बैठ के देखने लगे, क्योंकि इनको भी भूख लगी थी, अपना तो खाना खाना नहीं था। और फिर खाना खाने के बाद हम लोग जब आम खा रहे थे तो देख रहे फ्रेंड्स किस तरह से ये आम का ऐसा दीवाना हो जाता है, भौंक भौंक के भौंक भौंक के, मतलब आम दे दो आम दे दो। लेकिन आम ज़्यादा नहीं दे सकते क्योंकि इनको नुकसान करता है, लेकिन एक बाइट दो बाइट टेस्ट के लिए तो दे ही देते हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरह से आज हमारी और Teddy की बहुत मस्ती हुई। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और अच्छी लगती है वीडियो तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो देख रहे हैं फ्रेंड्स किस तरह से ये आम मांगा जा रहा है। <laughs> सच में इसकी हरकतें देख के मुझे इतना प्यार आता है, मतलब पूरा बच्चा ही है और ये बच्चे ही जैसा ही तो है। और क्योंकि हम लोग इसको बहुत प्यार करते हैं और इसकी सारी हरकतें हम लोगों को बहुत अच्छी लगती हैं।
तो फ्रेंड्स आज
आज के vlog में बस इतना ही, मिलते हैं नए vlog में, तब तक के लिए बाय बाय।